नेक्स्ट जो है हमने बोनी फिशेस के बारे में पढ़ना है जिन्हें हम osteichthyes कहते हैं। तो इनमें टीलीओस्ट आ जाते हैं, ठीक है, और इनके जो स्केल्स होते हैं वो Dermal बोन पर मुश्तमिल होते हैं, ठीक है। इनके स्केल्स के अंदर Dermal बोन आ जाएगी और जो स्केल्स होते हैं इन्हें एपिडर्मिस ने कवर किया हुआ होता है इनके स्केल्स को। और स्केल्स जो उनके गिरते नहीं हैं तो वो गिरेंगे नहीं तो वो किनारों पे ग्रो करेंगे, नीचे की तरफ ग्रो करेंगे और इससे ग्रोथ लाइन बनेगी जिससे आप उसकी एज को डिटेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मतलब जिस तरह आप ट्रीज़ में कुछ भी होता है कि उसमें लेयर्स बनी हुई होती हैं जिससे आप उस ट्री की एज का पता लगा सकते हैं, तो इसमें भी स्केल्स की यूँ ग्रोथ लाइंस होंगी जिससे जो है आप उसकी एज का बता सकते हैं उस बोनी फिश की। और इनकी जो स्किन होती है परमिएबल होती है, मतलब चीज़ों को अंदर आने देती है, तो मतलब गैसों का तबादला होगा। और जो स्मॉलर फिशेज़ होती हैं उनका सरफेस एरिया और ज़्यादा होता है उनके बॉडी वॉल्यूम के मुकाबले में। और जो डर्मिस होती है इसके अंदर एक कैपलरीज का बेड टाइप होता है। बेड मतलब कोई चीज़ जगह जब ज़्यादा हो तो उसे हम बेड से तशबीह दे देते हैं, तो कैपलरी बेड होता है जो कि रिस्पायरेशन में हेल्प करेगा। और जो एपिडर्मिस होती है उसके ऊपर म्यूकस ग्लैंड होती है जो कि म्यूकस खारिज करती है, जो कि उसे बैक्टीरिया और फंजाई के अटैक से बचाएगा, ठीक है। मतलब फिर जब चीज़ें आती हैं बैक्टीरिया या फंजाई का अटैक हो तो वो उसकी सरफेस से फिसल जाते हैं, उसके साथ अटैच ही नहीं होते। और जो म्यूकस होता है ये स्विमिंग के दौरान फ्रिक्शन को कम करता है। जो ग्लैंडुलर ग्लैंड्स होते हैं ये एक जहरीला इरिटेटिंग अल्कलाइड खारिज करते हैं। और जो टीलियोस्ट होती हैं जो कि डीप इक्वेटिक ओशन में पाई जाती है तो उनमें फोटोफोर्स होती हैं। फोटो लाइट को कहते हैं, फोर सुराखों को कहते हैं, मतलब ऐसे सुराख जिनसे लाइट बाहर आती है, तो वो ल्यूर के लिए मतलब अपोजिट जेंडर को अट्रैक्ट करने के लिए, ख़ुद को अट्रैक्टिव शो करके ल्यूर के लिए मिसाल के तौर पर मतलब एक, एक अपोजिट जेंडर वाला जो मतलब फ़िश होगी, ठीक है, वो घात लगा कर बैठी होगी, तो इस तरह से वो ल्यूर करेंगे। और मतलब कि वार्निंग सिग्नल देने के लिए, ठीक है, जैसे कि अब एक फ़िश है उसके पीछे उसके बच्चे आ रहे हैं, तो वो जब कोई ख़तरा आगे की तरफ होगा तो ख़ास लाइट उसमें से निकलने लग जाएगी, जिससे उसके वो जो किड्स होंगे वो समझ जाएंगे कि इस तरफ ख़तरा है, इस तरफ नहीं जाना। और स्पीशी को पहचानने के लिए कि क्या ये मेरी स्पीशी से ये वाली जो फ़िश है बिलोंग कर रही है या नहीं। तो ये सारा हमारे पास था इस बोनी फिश का। ये सारा मैं एक बार रिपीट कर देती हूँ और बस फिर है। तो इस सारे में हमने क्या देखा कि bony fishes osteichthyes में टीलियोस्ट आ जाते हैं और इनमें जो है Dermal बोन के मतलब के स्केल्स होते हैं जिन्हें एपिडर्मिस कवर कर रही होती है, ठीक है। और इसमें हमने क्या देखा कि इनमें जो डीप इक्वेटिक ओशन में पाए जाते हैं उनमें फोटोफोर्स होते हैं, जिस जो कि वार्निंग सिग्नल देने, स्पीशी को पहचानने और ल्यूर के लिए यूज़ होती है। और इसके अलावा और इसमें हमने देखा है कि इनमें जो मतलब कि होती हैं।
वो टीलियोस जिनके अंदर कैपिलरी बेड होता है तो वो रिस्पायरेशन अच्छी कर लेती हैं, इनकी स्किन परमिएबल होती है, चीज़ों को अंदर आने देती है, तो ये गैशियस एक्सचेंज अच्छी कर लेंगे, ख़ास तौर पर जिनका जो स्मॉलर फिशेज़ होती हैं जिनका सरफेस एरिया बॉडी वॉल्यूम के मुकाबले में ज़्यादा होता है। और इसके अलावा इनकी स्किन की हमने और क्या ख़ास बात देखी कि उसमें म्यूकस ग्लैंड होंगे जो कि म्यूकस स्लाइम खारिज करेंगे, जो कि उसे बैक्टीरिया और पैरासाइट वगैरह से बचाएगा, ठीक है। और ग्लैंडुलर ग्लैंड होंगे जो कि एक जहरीला अल्कलाइड खारिज करेंगे। और जो स्केल्स होते हैं इनमें शेड नहीं होते, गिरते नहीं है, वो नीचे से और किनारों से ग्रो करेंगे, ग्रोथ लाइन बनाएंगे जिससे हम उसकी एज का पता लगा सकते हैं। और इनमें जो म्यूकस खारिज होता है वो स्विमिंग के दौरान फ्रिक्शन से बचाएगा। तो ये सारी हमारे पास bony fishes की स्किन के अबाउट हो गया।